डेड साइलेंस कहानी की शुरुआत में हम जिमी और उसकी पत्नी को देखते हैं। जिमी का किसी ने डोर नॉक किया। जिमी जब दरवाज़ा खोलता है, उसको वहाँ एक पार्सल दिखाई देता है। इस पार्सल को जब वो अंदर ले आया, तब उसकी पत्नी और उसने उस पार्सल को खोला। उसमें इन लोगों को एक पपड़ देखने को मिला। इस पपड़ को देखकर जो जिमी की वाइफ है, काफ़ी खुश हुई, क्योंकि उसको ये काफ़ी पसंद आया। इसके बाद जो जिमी था, वो खाना लेने के लिए घर से बाहर चला गया। दूसरी तरफ उसकी जो पत्नी है, उस पपड़ को बेड के ऊपर लिटा देती है, लेकिन उसका बैलेंस खराब हो रहा था। दूसरी तरफ वो एक कुशन उठाने के लिए आगे बढ़ी, लेकिन जब वो कुशन लेकर आई तो उसने देखा कि वो पपड़ उसकी ओर ही देख रहा है। हालांकि उसने जो पपड़ का चेहरा था बेड के ऊपर दूसरी ओर किया था, लेकिन वो इस बात के ऊपर ध्यान ना देकर उसको एक कुशन के जरिए बिठा देती है और इसके बाद उसको चादर से ढककर दूसरे रूम में चली जाती है। दूसरे रूम में जाते ही उसको कुछ आवाज़ सुनाई देती है, इसीलिए वो दोबारा से पपड़ वाले रूम में आती है। लेकिन जहाँ पर जब वो पपड़ से चादर हटाती है, वो चादर उसके ऊपर ही लिपट जाती है और इसी के दरमियान एक अनजान शक्ति उसको दूर फेंक देती है। अब जहाँ पर वो घायल हो गई थी। इसके बाद वो भागने की कोशिश करने लगी, लेकिन एक अनजान शक्ति उसको अपनी ओर खींच लेती है और इसके बाद हम उसकी सिर्फ चीखें ही सुन पाते हैं। इस घटना के कुछ समय के बाद जो जिमी था वो भी घर में आ जाता है। वो अपनी पत्नी को आवाज़ लगाता है, लेकिन उसकी पत्नी उसको कहीं नहीं मिलती। जब वो पपड़ वाले रूम में आता है तब वो अपनी पत्नी को मरा हुआ पाता है और जहां पर उसकी पत्नी का जो चेहरा था उसकी किसी ने जबान तक काट दी थी। इसके बाद वहां पर पुलिस भी आ जाती है जो जिमी को गलत समझकर उसको ही पकड़कर ले गई थी। इसके बाद जो पुलिस है इन्वेस्टिगेशन करती है, लेकिन उनको कोई भी सबूत जिमी के खिलाफ नहीं मिलता, इसीलिए जिमी को छोड़ दिया जाता है। सीधा जेल से आने के बाद जो जिमी था उस पपड़ के बारे में इन्वेस्टिगेशन करने लगता है। वो उस बॉक्स के ऊपर रीड करता है मैरी शाह, और इसके बाद उसको मैरी शाह का एड्रेस भी पता चल जाता है। इसके बाद वो निकल पड़ता है मैरी शाह के एड्रेस पर। दरअसल जो मैरी शाह थी वो इनके शहर में ही रहती थी। अब हम देखते हैं कि वो अपने पुराने होम टाउन में आ चुका है। जब वो दरवाज़ा नॉक करता है तब एक खूबसूरत लेडी उसका स्वागत करती है, जो बताती है कि मैं तुम्हारी दूसरी माँ हूँ। इसका नाम लीज़ा था। और इसके बाद जो लीज़ा है वो जिमी को लेकर अंदर चली जाती है, जहाँ पर जो उसका फादर है वो बताता है कि उसको हार्ट अटैक की प्रॉब्लम आई थी, लेकिन अभी उसकी जो हेल्थ है वो बढ़िया चल रही है। लेकिन जिमी जहाँ पर ज़्यादा टाइम ना गवाकर उससे पूछता है कि मैरी शाह कौन है, लेकिन जहाँ पर उसका फादर बताता है कि तुम इन पुरानी चीज़ों को जानकर क्या करोगे। और इसके बाद जो जिमी था वहाँ से चला जाता है। इसके बाद जिमी जब रात को सो रहा था तब वो पपड़ उसके सामने आकर बैठ गया। वो उसको आवाज़ लगाता है जिससे कि जिमी उठ गया। जहां पर जो पपड़ की आंखें थी वो काफ़ी हिल रही थी और ये काफ़ी सीन डरावना था। अगले दिन जब जिमी अपनी वाइफ के फ्यूनरल में था तब वहां पर वो एक लेडी को देखता है। जब वो उस लेडी के पास गया तब वो लेडी बताने लगती है कि तुम्हारी बीबी को मैरी शाह ने मारा है, तुम्हारे पास जो पपड़ है उसको अगर तुम दफना दोगे तब जो मैरी शाह है वो भी मारी जाएगी। अब जहां पर इन लोगों की बात चल ही रही थी तभी उस लेडी का हस्बैंड वहां पर आ गया, जो उसको वहां से खींचकर अपने साथ ले गया। इसके बाद जो जिमी था वो उस पपड़ को उठाता है और दफनाने लगता है। जब वो उसको कब्रिस्तान में दफना रहा था, तब अचानक दफनाने के बाद जब वो कार में बैठा, उसको एक आवाज़ सुनाई दी। इसीलिए जो जिमी था वो डर कर कार से बाहर आ गया, लेकिन वहाँ पर कोई भी नहीं था। अब जब जिमी अपने घर पर आ गया था, तब वहाँ पर दोबारा से पपड़ उसके सामने बैठा था। लेकिन जहाँ पर इस पपड़ को पुलिस वाला लेकर आया था, जो इसकी पत्नी के केस की छानबीन कर रहा था, वो जहाँ पर कहता है कि जब तुम्हारी बीवी का कत्ल हुआ तब तुम्हारे घर में ये सिर्फ पपड़ ही मौजूद था जो हमारे केस में हेल्प कर सकता है। लेकिन जिमी उसको सारी बात बताता है। वो बताता है कि ये मैरी शाह का पपड़ है, अगर हमने इसको नहीं दफनाया तो मैरी शाह हमें मार देगी और जो लोग चीखते हैं उनको तो वो जीव उखाड़ कर मार डालती है। लेकिन पुलिस वाला उसकी बात पर ध्यान ना देकर उस पपेट को अपने साथ केस की इन्वेस्टिगेशन के लिए ले जाता है। लेकिन अगले दिन जिमी दोबारा से उस पपड़ को चुरा लेता है। अब वो उसी कब्रिस्तान में उस पपड़ को दफनाने के लिए जाता है, लेकिन उसके सामने फिर से वो लेडी आ जाती है। अब जहाँ पर उसका जो हस्बैंड है जिमी को अपने साथ घर में ले गया, वो जहाँ पर उसको मैरी शाह के पपड़ की कहानी सुनाता है। वो बताता है कि मैरी शाह इस टाउन में शो किया करती थी, वो अपने पपड़ के जरिए लोगों का दिल बहलाया करती थी। लेकिन एक बच्चे ने उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि तुम्हारा जो पपड़ है वो खुद नहीं बोलता, तुम बोलती हो। और ये जो बात थी मैरी शाह को काफ़ी बुरी लगी और इसके बाद वो बच्चा भी किडनैप हो गया। लेकिन जब वो बच्चा उसके माता पिता को नहीं मिला, तब उन्होंने मैरी शाह को कब्र में दफना दिया, क्योंकि उनको लगता था कि उस बच्चे को किडनैप करने वाली मैरी शाह है।